आप सभी का मेरे इस वीडियो में स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Canara Bank में अगर आपका भी पैसा कटा है तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, वो इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह का वीडियो जो है हम आपको लाते कर देते रहें। और देखिए, पिछले वीडियो में बहुत सारा कमेंट आया था कि बहुत सारा था, मगर जो तीन कमेंट था वो बहुत टॉपिक वाला बात था, एकदम इम्पोर्टेंट बात था। तो तीनों का हम आंसर इसी वीडियो में स्टार्टिंग में ही दे दें। अगर आपका पैसा कटा है, जितना भी माइनस में है, मान के चलिए 500, 600, 900, जितना भी माइनस में गया है, अगर वो माइनस में गया है और आप उसको सोच रहे हैं कि आप पेमेंट कीजिएगा अकाउंट में तो वो काट के और फिर वापस आ जाएगा तो वो रिफंड नहीं आएगा। ये फर्स्ट क्वेश्चन था जो बहुत पूछा गया था कि अगर पैसा मेरा कटा है और उसको हम फिल कर कुछ फॉर्म भर दें और वो पैसा आएगा, तो जो पैसा Canara Bank से कट गया वो पैसा अब नहीं आएगा। फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन था कि अगर आप, अगर हम ब्रांच में जाते हैं तो वो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं लेते हैं। बहुत सारे ब्रांच में रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते ही नहीं हैं। वो कहते हैं कि आपका कोई लोन है, आपका इस अकाउंट से कोई लोन है, जबकि आपका कोई अकाउंट से लोन भी नहीं रहता है। तो बैंक आपका हाथ खड़ा कर देती है, आपका मदद ही नहीं करती है। बस एक आधार कार्ड पैन कार्ड मांगेगी और जो मतलब कि एक फॉर्म भर देगी कि दोबारा कटेगा नहीं, ये करेगी। और तीसरा जो कमेंट था कि कस्टमर केयर भी कह रहा है सेम बात कि आपका कोई लोन चल रहा है अकाउंट में, और जबकि आपने कभी लोन लिया ही नहीं है उस अकाउंट से, और फिर भी कट रहा है। तो हम इस वीडियो में बताते हैं। तो देखिए, सिंपली हम इस वीडियो में जो है इस सोल्यूशन बताएंगे कि अगर आपका Canara Bank से पैसा कट रहा है तो उसका सिर्फ दो रीज़न हो सकता है। या तो आप Canara Bank के अकाउंट में पैसा मैनेजमेंट नहीं कर रहे हैं, यानी कि मैनेज नहीं कर रहे हैं, यानी जो मंथली एवरेज मैनेज करना रहता है वो नहीं कर रहे हैं, तभी आपका जो है पैसा कट रहा है। एक बात आप जान जाइए, अगर मान के चलिए कि मंथली आपको नहीं पता चल रहा है कि किस बैंक में मेरा किस मंथ लग रहा है, तो आप एक हज़ार रुपया या दो हज़ार उसमें डाल के छोड़ ही दीजिए, तो ये जो है पेमेंट आपका कटेगा नहीं। और आप क्या करते हैं कि छः हज़ार आज डालिएगा, दो दिन रखिएगा, तीन दिन और फिर निकाल लीजिएगा, तो ऐसे नहीं होता है। आपको एक मंथ रखना ही पड़ेगा। इसके लिए आप अपने बैंक के ब्रांच से पूछ सकते हैं कि मेरा जो अकाउंट है वो कितना पैसा मैंने रखना के लिए है, एक हज़ार जो है पैसा मैनेजमेंट रखना है या दो हज़ार या तीन हज़ार, अपने बैंक से पूछ के उसको मैनेज रखिए। और जो दूसरा ऑप्शन है कि आप अपने बैंक से, और दूसरा ऑप्शन है कि अगर आप किसी भी धनी या कोई भी चाइना का कोई भी कहीं का भी ऐप इस्तेमाल करके उसमें अकाउंट उकाउंट डालते हैं तो वो क्या करता है कि लोन देता नहीं, आपका मंथली काट देता है। तो ये भी आपका हो सकता है। और ये हम क्यों कर रहे हैं, ये मेरे साथ हुआ है, हम आपको लाइव प्रूफ दिखाएंगे, तो आप देखिए। और हम तो ठीक कर लिए, मगर तीनों बात जो हम आपको बताएं कि वो पैसा रिफंड नहीं आता है, ब्रांच कुछ मदद नहीं करेगा, कस्टमर केयर भी मदद नहीं करेगा। और आगे हम बताते हैं। तो देखिए, पहले तो आप लाइव प्रूफ देख लीजिए, मेरा कटा था पेमेंट। तो देखिए, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पेमेंट कटा है पाँच सौ नौ, पाँच सौ नब्बे रुपया, पाँच सौ चौहत्तर रुपया। अगर आप जाकर गूगल पर इस वर्ड को सर्च कीजिएगा, E C S D D R जो भी ये लिखा हुआ है, इसको अगर आप सर्च कीजिएगा गूगल पर तो पता है इसमें क्या आएगा आपको, हम बताते हैं। अगर ये गूगल पर आप सर्च कीजिएगा तो सिंपली कुछ नहीं दिखाएगा, ये दिखाएगा कि आप कहीं से कोई कंपनी आपके अकाउंट से इतना पैसा काटी है और इतना पैसा जो है रिफंड नहीं आएगा, और बैंक इसका कोई रिस्क नहीं लेता है, आरबीआई इसका रिस्क कोई नहीं लेता है। तो इसलिए आपको सिंपली क्या करना है, एक हज़ार रुपया मंथली मेंटेन रखना है, जितना आपका अकाउंट का मेंटेनेंस है उसको मेंटेन रखिए, आपका पैसा नहीं कटेगा, हंड्रेड परसेंट नहीं कटेगा। अगर आप ऐसा कीजिएगा कि दस हज़ार डालिएगा, दो दिन रखिएगा, निकाल लीजिएगा, तो फिर तो कटेगा ही कटेगा, हंड्रेड परसेंट कटेगा। तो इसलिए इसका एक ही सॉल्यूशन है कि जो अपना अकाउंट का है हमेशा मेंटेन रखिए। वैसे क्या होता है कि अगर बैंक चाहती है कि मैनेज नहीं कर रहा है, काट काट ले पैसा, तो आपका देखेगी कि नहीं ये तो पैसा इसमें है, तो वो मैनेज कर रहा है अपना अकाउंट, तो पैसा नहीं काटती है। तो इससे आपका अकाउंट माइनस में भी नहीं जाएगा, पैसा भी नहीं काटेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।